बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। होमवर्क डायरी जो होती है उसका प्रिंट किस तरह से डिज़ाइन और प्रिंट किया जाएगा Microsoft Word में आज मैं बताऊंगा। Microsoft Word ओपन करेंगे, लेआउट मेन्यू में ओरिएंटेशन लैंडस्केप पर पेज पर दो प्रिंट करना है हमें, और इस तरह से ओरिएंटेशन के बाद मार्जिन ऑप्शन में नैरो, नैरो ऑप्शन के बाद अब इसके जो आउटसाइड कॉर्नर है वो हमें शो करना है, ताकि हमारी जो डिज़ाइनिंग या हम ड्रॉ कर रहे हैं शेप्स वगैरह की मदद से तो हमें अंदाज़ा हो जाए कि कितने एरिया में हमें कवर करना है। ठीक है जी, तो यहाँ पर हम एडवांस ऑप्शन के अंदर आ जाते हैं। एडवांस ऑप्शन में स्क्रॉल करेंगे इसको और शो टेक्स्ट बाउंड्रीज। ठीक है जी, अब ये हो गया हमारे पास फाइल, अगेन ऑप्शंस, एडवांस, और यहाँ पर हमने शो टेक्स्ट बाउंड्री का चेक लगाया है। ठीक है जी, अगर हम शो क्रॉप मार्क्स कर देते हैं तो इस तरह आ जाएगा, ये भी बेहतर है। तो इससे हमें एक आइडिया हो जाएगा लेफ्ट राइट टॉप मार्जिन कितना है हमारा। तो इसको हम इस तरह से रखेंगे फिर, और इसका जो सेंटर पॉइंट होगा, अब इसमें आपको एक काम करना है, लेआउट मेन्यू के अंदर यहाँ से कॉलम टू करेंगे। कॉलम टू के बाद व्यू में जाकर रूल, रूलर का चेक लगाएंगे। यहाँ मेरा ऑन नहीं था, मैंने ऑन कर लिया। तो ये एरिया जो होगा ये हमारा कॉलम्स डिफाइन हो गया है। ठीक है जी, और यहाँ पर अगर हम इस ऑप्शन में चले जाएं लेआउट कॉलम ऑप्शन मोर, और इसमें लाइन बिटवीन क्लिक करें तो यहाँ बिटवीन जो भी होगी, जो टेक्स्ट लिखेंगे हम, तो वहाँ लाइन भी ऐड हो जाएगी हमारे पास। अभी रैंडम टेक्स्ट के लिए equal R A N D bracket open bracket close करके दिखा रहा हूँ मैं। तो यहाँ पे देखें जैसे ही हमारा टेक्स्ट ज़्यादा होगा तो यहाँ बिटवीन लाइन भी सेपरेटली आ जाएगी। तो इस सेपरेटली लाइन को जो है हमें शो करना है जब हम टेक्स्ट नहीं रखेंगे। तो ये हमारा एक हो गया सेंटर पॉइंट। ठीक है जी, अब अगर हम टेक्स्ट हटा देते हैं तो लाइंस अगर क्लियर भी हो जाती है तो कोई मसला नहीं है। ठीक है जी, अब हमारा काम डिज़ाइन का जो होगा वो इजी हो गया। यहाँ से सिलेक्ट ऑप्शन, सिलेक्शन पेन, और इसको अनसेलेक्ट कर लेते हैं। ठीक है जी, अनसेलेक्ट के बाद control shift down, control shift and button press करेंगे तो टेक्स्ट आपका सिलेक्ट हो गया, और यहाँ से जो होगा वो हम इसको डिलीट कर देते हैं। ठीक है जी, तो इस तरह से ये हमारा सेंटर पॉइंट के लिए जो लाइन थी ये भी है, एक अंदाज़ा से भी हम इसको सेट कर सकते हैं इस तरह से। अब नेक्स्ट हमें इसके अंदर जो डिज़ाइन है शेप से जाकर वो सिलेक्ट करूँगी, राउंडेड मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ यहाँ पे, और राउंडेड सिलेक्ट करने के बाद इसको मैं ड्रॉ करूँगा यहाँ पर। ठीक है जी, ड्रॉ, इसको ड्रॉ करने के बाद जो राउंडेड आ रहा है ये पॉइंट, येलो पॉइंट जो बना हुआ आ रहा है, इसकी मदद से हम इसको राउंड को कम कर सकते हैं और मज़ीद बढ़ा भी सकते हैं। तो यहाँ से यहाँ तक जो होगा मैं इसको रख रहा हूँ यहाँ पे, और यहाँ से इसको मैं क्लियर कर रहा हूँ, और ऐसी बॉटम साइड पर है, और इसकी थिकनेस बढ़ानी है हमें। इसका शेप फॉर्मेट मेन्यू में जाएंगे, यहाँ पे आउटलाइन, ठीक है जी, डार्क कर दी मैंने, और एक और इसी शेप्स को हम कॉपी कर लेते हैं, स्क्रॉल, और यहाँ से इसको मैं थोड़ा सा छोटा करूँगा लेफ्ट साइड से और फिर राइट। ठीक है जी, इसको आप यहाँ से भी कंट्रोल कर सकते हैं शेप फॉर्मेट में, top with step by step, या फिर एरो से भी इसको कंट्रोल कर सकते हैं। ठीक है जी, ये सारे ऑप्शंस हमारे पास मौजूद हैं, जैसा आपको आसान लगे उस हिसाब से आप अपनी वैल्यू से या पॉइंट की मदद से इसकी सेटिंग कर सकते हैं। शेप आउटलाइन इसको हम लाइट करेंगे इस तरह से, और इन दोनों को सिलेक्ट करेंगे, राइट क्लिक करेंगे ग्रुप ऑप्शन, और ग्रुप ऑप्शन के बाद नेक्स्ट अब इसके अंदर हमें काम करना है, तो इसको हम यूज़ करने के लिए राइट क्लिक करेंगे इसके ऊपर और अनग्रुप कर लेते हैं पहले इसको, क्योंकि यहाँ पर हमें इसके अंदर टेक्स्ट लिखना है। तो ऐड टेक्स्ट का ऑप्शन, और ऐड टेक्स्ट के ऑप्शन के साथ कंट्रोल एल, लेफ्ट अलाइन पे आ जाएं। लेफ्ट अलाइन के साथ हमें डेट ऑप्शन ऐड करना है, डेट ऑप्शन के साथ कॉलन, और फिर यहाँ पर हम इसको सिलेक्ट कर रहे हैं, कंट्रोल शिफ्ट ग्रेटर और फिर स्पेस देकर शिफ्ट अंडर स्कोर लाइन के लिए। ठीक है जी, और इसको थोड़ा नीचे शिफ्ट करेंगे, ऊपर हेडिंग आएगी। ठीक है जी, यहाँ पर हेडिंग बनानी है अभी, और डेट के लिए जितना बड़ा एरिया आपको रखना है लाइन ड्रॉ कर सकते हैं अंडर स्कोर ऑप्शन से। और फिर यहाँ पर हम इसको टैब यूज़ करेंगे, और टैब के साथ यहाँ पर क्लास और फिर अंडर स्कोर। ठीक है जी, फिर इंटर, और इंटर के साथ यहाँ पर एक और बॉक्स बनेगा सब्जेक्ट, और यहाँ पर इसी बॉक्स की कंट्रोल लेफ्ट क्लिक ड्रैग करके माउस कॉपी ले लेंगे और यहाँ पर इसको मैं दोनों को सिलेक्ट कर रहा हूँ और लाइट कलर शेप फॉर्मेट से जाएँगे और शेप आउटलाइन 9 और इसके अंदर राइट क्लिक ऐड टेक्स्ट और इसके अंदर हम टाइप करेंगे सब्जेक्ट और इसको होम मेन्यू में जाएंगे, बोल्ड कलर, उसके साथ राइट क्लिक ऐड टेक्स्ट, यहाँ पर आ जाएगा डिस्क्रिप्शन। और जितना टेक्स्ट 18 इसका रखा हुआ है हमने, सिंपल इसको भी सिलेक्ट कर लेते हैं, बोल्ड और बोल्ड के साथ 18 इसको भी रख लेंगे। और मज़ीद अब यहाँ पर हमें एरिया ड्रॉ करना है इस तरह का, तो हम शेप्स यूज़ कर लेंगे। ठीक है जी, जूम थोड़ा सा कम कर लेते हैं। तो यहाँ पर शेप्स ऑप्शन के अंदर आ जाएंगे रेक्टेंगल और हाफ एरिया जो होगा इतना हम इसके लिए रख लेते हैं तकरीबन। राउंड को कम करेंगे और इतने ही तकरीबन यहाँ पर इसके लिए आ जाएगा। और यहाँ से इसको बढ़ाएंगे इतना। ठीक है जी, और इसके अंदर आउटलाइन फिल कलर 9 करना है और आउटलाइन ब्लैक कर लेते हैं इसकी। और इसकी भी आउटलाइन अगर रखनी है तो शिफ्ट दबा के दोनों सिलेक्ट, आउटलाइन आप ब्लैक कर लें। और यहाँ पर इसके अंदर अब लाइंस ड्रॉ करनी है हमें। लाइंस ड्रॉ करने के लिए शिफ्ट ऑप्शन में शेप्स ऑप्शन मौजूद है और यहाँ पर अब लाइन ड्रॉ करनी है। लाइन ड्रॉ इस हिसाब से करेंगे कि लिखने के जो सब्जेक्ट्स हैं वो इजीली यहाँ पर आ जाए, टाइपिंग यानी जब की जाए। और एक लाइन ड्रॉ करने के बाद इसको जूम को बड़ा करें और यहाँ पे जूम को बड़ा करके इसके अंदर अगर सिलेक्ट में मसला हो तो होम से जाके सिलेक्शन पेन ऑन करें और यहाँ पे जो भी लाइन आपने ड्रॉ करी हुई है कंट्रोल के साथ उसी की कॉपी लेंगे, शिफ्ट दबाएंगे, स्ट्रेट कॉपी कॉपी होगी। इसी तरह एक और कॉपी, इसी तरह एक और कॉपी। तो ऑल आप इसी तरह से जितनी कॉपीज हो सकती हैं आप कंटिन्यू कॉपीज ऐड करेंगे। ठीक है जी, सब्जेक्ट्स के लिए।
एक लास्ट कॉपी ले लेते हैं और ठीक है जी, जहाँ से जैसे अरेंज कर सकते हैं थोड़ी सी इसकी सेटिंग्स करेंगे हम। और यहाँ से भी आप कंट्रोल के साथ मल्टीपल लाइन को सिलेक्ट कर सकते हैं इजीली। इसी तरह यहाँ पर हम क्लिक करेंगे और इसको भी थोड़ा सा इस तरह से शिफ्ट, और अब इन सभी लाइनों को सिलेक्ट करना है हमें, राइट क्लिक, ग्रुप ऑप्शन, और सेम इसी की कंट्रोल के साथ शिफ्ट दबा के कॉपी लेंगे और इसको यहाँ पे अरेंज कर लेंगे, इसकी विड्थ बढ़ा देंगे तो ये काम भी ईजिली हो जाएगा हमारा। ठीक है जी, कॉपी या ग्रुप करने के बाद आप और आराम से इसको एडजस्ट कर सकते हैं, जहाँ से जैसे विड्थ वगैरह आपकी कंट्रोल हो रही है। ठीक है जी, ये हो गया हमारा तकरीबन कंप्लीट। शिफ्ट दबा के दोनों सेलेक्ट, थोड़ा टॉप बॉटम से स्पेस रखनी है तो आप इस तरह से रख लें। यहाँ से एरिया भी हटा देते हैं और अब हमारे पास यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा, ये हाफ एरिया है। ठीक है जी, अब इसके साथ हमें पिक्चर ऑप्शंस, यहाँ पर सिग्नेचर, और इसको भी मैं ब्लैक कर लेता हूँ और इसकी भी कॉपी ले लेंगे, एक यहाँ पर आ जाएगा ये ऑप्शन, और इसके साथ एक बॉक्स ड्रॉ करेंगे, यहाँ पे पेरेंट सिग्नेचर, और यहाँ से आउटलाइन को मैं कर रहा हूँ नो फिल। ठीक है जी, और यहाँ से इसको भी इस तरह से बॉक्सी कॉपी, और यहाँ पर आ जाएगा टीचर सिग्नेचर, टीचर साइन। ठीक है जी, ये काम हो गया। अभी यहाँ तक एक सेक्शन हमारा कंप्लीट हो गया। इतना काम करने के बाद यहाँ से इनको ऑल को सिलेक्ट करना है। ठीक है जी, और ऑल को सिलेक्ट किस तरह से करेंगे, यहाँ से ये हो गया सिलेक्शन, और इसके साथ ये हो गया ऑल, इसको सिलेक्ट करेंगे, आउटलाइन, अभी इन सबको हमें सेकंड हाफ पेज के ऊपर कॉपी पेस्ट करना है, तो यहाँ पे ग्रुप जो कि यहाँ पे स्पेंड हुआ हुआ है इसको कोलैप्स कर लेते हैं दोबारा से, और यहाँ पे यहाँ से इसको स्टार्ट करा हमने बॉक्स को, कंट्रोल इसको सिलेक्ट करा, ये दोनों बॉक्स, फिर दोनों की जो लाइन ड्रॉ थी सिग्नेचर ये कंट्रोल के साथ, फिर इसका और इसका दोनों का ग्रुप सेक्शन कंट्रोल के साथ सिलेक्ट, उसके बाद रेक्टेंगल राउंडेड, इसके जो राउंडेड रेक्टेंगल है वो सिलेक्ट दोनों के, उसके बाद यहाँ पे इस वाले के राउंडेड और इस वाले के राउंडेड सिलेक्ट, कंट्रोल प्रेस करके रखना है। और उसके बाद हमारे पास शेप्स का ऑप्शन आ रहा है, और शेप्स के साथ मैं इसको अनसेलेक्ट कर रहा हूँ, यहाँ पे इसका आ रहा है ऑप्शन और इसका ऑप्शन आ रहा है। तो ये हमने डायरेक्ट लिखा हुआ है, इसका कोई इशू नहीं है। यहाँ से इतनी चीज़ों को हमने कॉपी कर लिया। कॉपी करने के बाद इसको हम राइट क्लिक कर लेते हैं ग्रुप सेक्शन के अंदर, और ग्रुप सेक्शन के बाद इजीली हम इसको क्या करेंगे, कॉपी पेस्ट। ठीक है जी, अब देखें यहाँ पे सेकंड पेज कहाँ पर आपका हाफ हो रहा है, एक किया गया और एक किया गया। इजीली, यानी हमने जिस तरह डिज़ाइन करा है आराम से कॉपी पेस्ट का ऑप्शन ऐड कर दिया हमने। और इसका डेट एंड टाइम और क्लास का ऑप्शन अलग ऐड करना है, तो यहाँ पे इसको कॉपी कर लें, कंट्रोल सी एंटर करेंगे, एंटर करके कर्सर हम यहाँ पे ले आते हैं, और अगर इसमें नहीं ऐड हो रहा है ये सही तरह से तो मसला कोई नहीं है, यहाँ पे शेप्स का ऑप्शन ऐड करें और इसमें हम पेस्ट कर लेंगे इसको। आउटलाइन को नो कर देंगे, आउटलाइन नो के साथ शेप फिल नो कर देंगे, शेप फिल नो के साथ यहाँ पर इसको सेट कर लेंगे। ठीक है जी, यहाँ पे आ गया और इसके साथ इसकी लाइन आ गई। ठीक है जी, तो कंप्लीट हो गया ये पूरा हमारा एक वन। और इसके साथ इसको भी अब इसी तरह से सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से इसको, इसको, इसको सिलेक्ट करेंगे, आउटलाइन सिलेक्ट ऑल, और यहाँ पर मेरे ख्याल से ये वाला इसका है, ये जो हमने बनाया था ये इसका शेप है, तो इसको छोड़ देंगे। और इसको अब हम क्या करेंगे, राइट क्लिक ऑल इसको ग्रुप कर लेंगे और फिर कंट्रोल के साथ सिंपल इसकी कॉपी लेंगे और यहाँ पर इसको शिफ्ट कर देंगे। तो कितनी इजी तरीके से हमने ये सब बनाया है। इन ऑप्शंस को शेयर करने का मकसद ये होता है ताकि इसकी मदद से आप और अच्छा करके कोई भी काम करना चाहते हैं प्रिंटिंग के हवाले से, पेपर प्रिंटिंग का ms word को यूज़ करते हुए आप आराम से कर सकते हैं। ये कॉन्सेप्ट इसलिए दिया जाता है ऑप्शंस को शेयर करने का, ऑप्शंस पढ़ाने का शेप्स की मदद से कि ग्रुप्स किस तरह से होंगे, lines draw, rounded rectangle drawing वगैरह क्रिएट करनी है तो किस तरह से कर सकते हैं।
बॉर्डर्स देखें हमने इस तरह बना लिया, पेज को डिवाइड कर लिया, मार्जिन सेटिंग से सेट कर लिया, सेंटर पॉइंट को किस तरह से हम लाएंगे ये मैंने एक तरीका आपको बता दिया इसका। और इस तरह से फिर जितने पेजेस की प्रिंट करनी है वो फाइल आप प्रिंट कर सकते हैं। इसका नाम ऊपर हमने ऐड नहीं किया। अब जो भी आप जिसके लिए डिज़ाइन कर रहे हैं यहाँ पर एक ऊपर जो होगा इसका नाम ऐड कर दें। ठीक है जी, माई होमवर्क। और यहाँ से इसको control E centre, control shift greater, fonts को बड़ा किया हमने। और इसका स्टाइल जो होगा यहाँ से जो भी आपको स्टाइलिश फॉन्ट चाहिए वो आप यहाँ से अपना सिंपल रखना है सिंपल, स्टाइलिश रखना है तो स्टाइलिश भी होंगे। यहाँ पे जो भी आपको अपनी डिज़ाइनिंग के हवाले से अच्छा लगे वो आप ऐड कर लें। ठीक है जी, और यहीं से इसकी मैं एक और कॉपी ले लेता हूँ, वो इधर आ जाएगी। और इसका फिल वगैरह, आउटलाइन कलर वगैरह नहीं रखना, shape outline fill no, outline no. अब फाइल प्रिंट में चले जाते हैं। ये हमारी एक्यूरेट देखें प्रॉपर तरीके से डिज़ाइनिंग हुई हुई है। और जितने पेजेस हमने क्रॉप साइडें ऑन करके इसका काम किया था स्टार्ट, तो यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी इस तरह से हमें। ठीक है जी, तो ए टू जेड और यहाँ पर सारी चीज़ें शेयर करी मैंने। कोई चीज़ इसमें स्टेप्स मिस हो गया आप ऐड करना चाह रहे हैं तो उसके लिए वीडियो में पूछ सकते हैं डिस्क्रिप्शन में कमेंट के अंदर। इसके अलावा यहाँ पे कॉपीज़ वगैरह, प्रिंटर का नाम, कितनी कॉपीज़ चाहिए, क्वांटिटी, और फिर यहाँ पे पेपर वगैरह हमारे लैंडस्केप हमने सेट किया हुआ है, लेटर के ऊपर प्रिंट कर रहे हैं। फाइनली प्रिंट पर क्लिक करेंगे तो फाइल हमारी प्रिंट होकर आ जाएगी। होपफुली वीडियो आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।